Hello guys, welcome back to my channel. aaj main aap logon ke sath pant mein elastic kis tarike se lagaya jata hai uska video share karungi. Beginners बहुत आसान तरीके से मेरे वीडियो को फुल वॉच कर कर elastic लगा सकते हैं, तो प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने pant तैयार कर कर रखा है। देखिए इसका मेजरमेंट भी, ऊपर वाला कमर का मेजरमेंट मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। 19 इंच यहाँ पर मेरा मेजरमेंट है, तो मैं 4 इंचेस कम रखूँगी, elastic 15 इंच रखूँगी, क्योंकि 1 इंच तो हम लोगों का स्टिचिंग में ही चला जाएगा। तो रेडी मेरा 14 है, तो मैं 15 रख रही हूँ, क्योंकि 1 इंच मेरा सिलाई में जाएगा। तो देखिए इस तरीके से 1.5 इंच का मैंने यहाँ पर elastic लिया है। आप लोग अगर चाहें तो इससे चौड़ी elastic भी यूज़ कर सकते हैं या इससे पतली elastic भी यूज़ कर सकते हैं, वो आप लोगों की अपनी मर्ज़ी कि आप लोग कौन सा elastic डालना चाहते हैं कमर में। देखिए यहाँ पर मैं मेजरमेंट कर कर उसके बाद elastic को कट कर लूँगी, क्योंकि हम लोगों का कपड़ा जितना एक्स्ट्रा ऊपर की तरफ हम लोग रखते हैं उतना ही हम लोगों को elastic यूज़ करना पड़ता है। अगर आप लोगों ने 1.5 इंच का कपड़े ऊपर की तरफ रखा है तो 1.5 इंच का elastic यूज़ कीजिए, 2 इंच का कपड़ा ऊपर की तरफ रखा है तो 2 इंच का elastic यूज़ कीजिए, वो आप लोगों की अपनी मर्ज़ी। देखिए मैंने यहाँ पर 15 इंच में elastic को कट कर लिया है। Elastic को कट करने के बाद इसको साइड में रख लेंगे और ऊपर की तरफ में मैंने 1.5 इंच में निशान लगाया है एक, और एक 2 इंच में। 2 इंच वाला निशान जो मैं लगाऊंगी वो मेरा स्टिचिंग का है और 1.5 इंच वाला निशान जो है वो मेरा elastic अंदर की तरफ डालने वाला फिटिंग नाप है। देखिए 2 इंच में निशान लगाया, 2 इंच में इसी तरीके से ही स्ट्रेट में हम लोगों को निशान लगा लेना है। इसी निशान में हम लोगों को स्टिचिंग करना है। अगर आप लोग बिगनर्स हैं तो पूरे राउंड में ही इसी तरीके से इस निशान लगाकर उसके बाद फिर स्टिचिंग कीजिएगा, तो आप लोगों को आसान तरीके से समझ में आ जाएगा। मैं दोनों तरीके आप लोगों को बताती हूँ, निशान लगाकर भी और डायरेक्टली सील कर भी बताती हूँ, ताकि बिगनर्स और अच्छी तरीके से समझ सकें निशान लगाने के बाद में किस तरीके से बनता है। देखिए यहाँ पर मैंने निशान लगा लिया है। अब क्या करूँगी, जहाँ पर मैंने निशान लगाया वहाँ तक कपड़े को इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे और 2 पॉइंट अंदर की तरफ, 2 से 3 पॉइंट अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। और यहाँ से देखिए हाफ इंच की दूरी में हम लोगों को स्टिचिंग करना है। देखिए यहाँ से हाफ इंच की दूरी में स्टिचिंग करेंगे जॉइंट से, और इस वाले साइड से भी जब हम लोग राउंड में आएंगे तो हम लोगों को हाफ इंच की दूरी में ही निकाल देना है, क्योंकि हम लोगों को अंदर की तरफ elastic डालना है तो हम लोगों को 1 इंच का गैप रखना है elastic को अंदर की तरफ डालने के लिए। देखिए 2 से 3 पॉइंट अंदर की तरफ कपड़े को डालेंगे और पूरी राउंड में ही इसी तरीके से ही स्टिचिंग कर लेंगे। एक बार पीछे की तरफ आप लोग सिलाई ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि क्या होता है कि हम लोग सिलाई कर लेते हैं और बाद में सिलाई सही नहीं रहता तो फिर खोलने में बहुत प्रॉब्लम होता है। तो एक बार पहले ही देख लीजिएगा आप लोग सिलाई सही हो रहा है कि नहीं। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने ये इसी pant में फ्रिल वाला डिज़ाइन नीचे की तरफ में बनाकर दिखाया है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और इस वीडियो के लास्ट स्क्रीन में दे दूँगी, आप लोग क्लिक कर कर ज़रूर देख लीजिएगा। देखिए दो से तीन पॉइंट अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और पूरी राउंड में इसी तरीके से ही धीरे धीरे कर कर हम लोग स्टिचिंग कर लेंगे। अगर आप लोग बिगनर से न्यू सिलाई सीख रहे हैं तो आप लोग पहले बॉल पिन से सेट कर लीजिएगा, उसके बाद फिर स्टिचिंग कीजिएगा, तो वो भी आप लोगों का बहुत आसान तरीके से बनकर तैयार हो जाएगा। पूरी राउंड में स्टिचिंग करने के बाद में हाफ इंच दूरी में ही हम लोगों को रोक कर अच्छे तरीके से टाँका लगाते हुए निकाल लेना है। देखिए यहाँ पर मेरा पूरी राउंड में स्टिचिंग हो चुका है। यहाँ पर मैं क्या करूँगी, हाफ इंच दूरी में ही मैं अच्छे तरीके से टाँका लगाकर धागे को कट कर लूँगी। तो ये हम लोगों का नेफा बनकर तैयार हो चुका है। अब अंदर की तरफ हम लोगों को Elastic डालना है, तो एक, एक सेफ्टी पिन की मदद से हम लोग Elastic को अंदर की तरफ डालेंगे। देखिए बीच में इस तरीके से सेफ्टी पिन लगा लेंगे। उसके बाद एक साइड से Elastic को डालना स्टार्ट करेंगे और दूसरी साइड से निकाल लेंगे। देखिए इस तरीके से डालेंगे। मैं वीडियो को स्किप नहीं कर रही, पूरा बता रही हूँ, क्योंकि बिगनर्स अगर देख रहे हैं तो आसान तरीके से समझ सके। देखिए इसी तरीके से ही हम लोग डालेंगे और राइट साइड में हम लोगों को खींचना है, Elastic को अंदर की तरफ डालना है और राइट साइड में खींचते जाना है इस तरीके से। आप लोगों का जितना भी कमर का मेजरमेंट है, आप लोग फोर से फाइव इंच Elastic को कम रखिएगा तो आप लोगों का परफेक्ट बैठेगा। इसी तरीके से ही देखिए दूसरी साइड से निकाल लेंगे और धीरे धीरे कर कर खींचेंगे राइट साइड में। सेट करना है, फिर आप लोगों को इस तरीके से खींचते हुए हम लोगों को सेट करना है। चौड़ी Elastic को इस तरीके से खींचेंगे तो ही वो सेट होगा। देखिए इस तरीके से खींचते हुए सेट कर लेंगे। दूसरी तरफ से भी मैंने निकाल लिया है। अब क्या करेंगे, दोनों जॉइंट को हम लोगों को इस तरीके से पकड़ना है। दोनों मुँह को इस तरीके से पकड़कर एक इंच की दूरी में अच्छी तरीके से हम लोगों को टाँका लगाना है। दो से तीन बार अच्छी तरीके से टाँका लगाना है। देखिए इस तरीके से मैंने टाँका लगा लिया है और एक्स्ट्रा Elastic को यहाँ से कट कर देंगे और जितना भी Elastic है उसको इस तरीके से अंदर की तरफ हम लोगों को सेट करना है। और जहाँ पर एक इंच का गैप था वहाँ पर हम लोगों को फिर से स्टिचिंग कर लेना है। देखिए यहाँ पर ये प्रॉब्लम अगर होता है तो किसी भी चीज़ से आप लोग अंदर की तरफ Elastic को इंसर्ट कर दीजिए। देखिए यहाँ पर डाल देंगे Elastic को इस तरीके से अंदर की तरफ डाल देंगे और ऊपर की तरफ में जो हम लोगों ने खुला छोड़ा था एक इंच का, उसमें भी स्टिचिंग कर लेंगे। तो मैं स्टिचिंग कर कर उसके बाद फिर आप लोगों को दिखाती हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर स्टिचिंग कर लिया है। आप लोग अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए।